दो हज़ार तेईस काफी अजीब साल जा रहा है यार। बिग बॉस का सिस्टम आया,
सिस्टम पार देंगे।
कैरी मिनाटी का नया गाना आया,
हाथ उठाए आंधी रुके।
मगर ये सब इतना भी बुरा नहीं था जितनी बुरी थी Shehzada, जो remake था अल्लाह भाई अल्लाह आलू भाई नहीं एलिजाबेथ नहीं और अल्लाह भाई।
राजीव रुक, ala vaikunthapurramuloo.
तो कहानी शुरू होती है उनसठ इयर्स पहले, जहां दो ऐसे लोग थे जिसमें से एक के पास ऐसा रिस्क था कि जेब में दस रुपए होते हुए भी सौ करोड़ का दहेज उठा लिया, और वहीं दूसरा वाल्मीकि जिसे शादी में फेमिनिज्म दिखाना था, तो उसने रिटर्न दहेज दिया और गरीब बन गया।
क्या बोलता है, कुछ भी बोलता है। What man.
तो आज तक वो अपने आप को कैरी मिनाटी का नया गाना सुन के खुद को टॉर्चर करता है।
मन नाम सुन के बढ़ जाए धड़कन, मिट्टी पे पड़ जाओ।
बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मैं।
मगर एक दिन इनके व्हाट्सएप ग्रुप पे एक वीडियो आई जिसे देख के दोनों रुक नहीं पाए और छह महीने बाद दोनों का सेम डे पे बच्चा हुआ। मगर अमीर रामचंद्र बाहर का खाना खाता था, इसीलिए उसका बच्चा मरा हुआ निकला।
Oh no!
तो क्या करें? मैं इसे स्वैप कर देता हूँ, जितनी रिस्क इस घर में आएगी मेरे बेटे को मिलेगी। ओके ओके, हम ये किसी को नहीं बताएंगे। अरे ये जिंदा है, रुको मैं सबको बताऊंगी।
Oh no!
तो अब क्या करें? मैं इसे अपना बेटा बना के चाइल्ड अब्यूज करूंगा और इसे अपने बाप की तरह ट्रीट करूंगा और मेरा असली बेटा बाहर का खाना खाएगा। <laughs> हाँ, आई माँ। तो एक बच्चा राज जिसने बाहर का खाना खाया वो स्टूपिड निकला,
كل تجري تقفز تسعى هجم الذئب الغادر.
और बंकू जिसने दिन में उठ के नकली बाप की गाली खाई वो जीनियस निकला। हेंस प्रूफ, स्ट्रिक्ट पेरेंट्स एक जीनियस बच्चा बनाते हैं, इसीलिए अपने बच्चों को।
For legal reasons, that's a joke. For legal reasons, that's a joke.
तो किस्मत ऐसी है, एक ऑटो में ट्रैवल करता है तो एक हेलीकॉप्टर में, एक राजकीय सर्वोदय कन्या विद्यालय में जाके टॉप मारता है तो एक ऑक्सफोर्ड से फेल होके आता है, एक बैंकॉक जाता है तो एक घर पे कॉक बैंग करता है। मैं तेरे से नफरत करता हूं,
क्यों किसी को
ये मेरा बेटा हो नहीं सकता, ये पक्का स्वैप हुआ है।
वफा के।
मगर बंटू जो सीधा साधा दिखता है, अगर इसकी बहन को कोई छेड़े तो इसका पुष्पा राइज हो जाता है। और वेल I am Pushpa, झुकेगा नहीं साला। तो अब बंटू को जॉब चाहिए। मैं बहुत गरीब हूं, मैं पैर से नहीं खा पाता, हाथ से चल नहीं पाता, मेरे एक ही माँ बाप हैं और मुझे बस दिन में तीन टाइम घी डाल के खाना मिलता है। बस भाई बस, रुलाएगा क्या? इंडियन आइडल नहीं है ये। ये ले तू जॉब ले ले।
هجم الذئب الغادر وعوى.
पर इसकी बॉस है अमूल्य, जिसके पैर अमूल दूध से धुले हुए हैं। I mean sorry, मैं ये नहीं बोल रहा, ये इसका पर्सपेक्टिव है। तो इसे अपनी बॉस का फुट फेटिश है, जो बहुत क्रीपी चीज है, पर इसकी बॉस को कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। इनफैक्ट ये पट गई क्योंकि ये ऐसा दिखता है। अगर ये ऐसा दिखता या फिर ऐसा दिखता तो एक गंजा पुलिस वाला इसे पकड़ लेता।
माल कड़क है थारो।
वहां विटनेस नर्स आज भी कोमा में है। <laughs> आज भी तू उठी नहीं, <laughs> सो जा। मैं उठ गई। ए, पागल।
هجم الذئب الغادر وعوى.
वहां पे गुंडा the villain Ramchandra की कंपनी लेना चाहता है, क्योंकि जब उसने एमीवे बंटाई से कंपनी मांगी तो उसने नाली में हाथ डाल के दे दिया।
क्या बोलते कंपनी है कमाए।
मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।
बेटा तुझे गुंडे को जाके ना बोलना है, समझ रहा है ना तू? ए, कंपनी दे दे, हाँ या ना? न, ना। क्या? हाँ हाँ, मेरा बेटा एक्चुअली में ना बोलना चाहता है, पर गधा है ना तो हाँ बोल रहा है, क्योंकि ये मेरा बेटा नहीं हो सकता, ये पक्का स्वैप हुआ है।
ये प्यार।
वहीं पे बंटू और अमूल्या भी डील करने आए हैं। हम्म, अपनी कंपनी दे दे। नहीं, लड़की के नाम में भी हाँ होती है, तो मैं अब जबरदस्ती करूंगा। ए, एक इंसान जब ना बोले तो ना ही होता है। अब तूने मुझे गुस्सा दिला दिया, मेरे पुष्पा को राइज कर दिया तूने, अब थिएटर में ताली बजेगी। I am Pushpa. ए, झुकेगा नहीं साला। वो लड़का पक्का मेरा बेटा हो सकता है, क्योंकि ये मेरा बेटा नहीं है, ये पक्का स्वैप हुआ है।
क्यों किसी को
राज मेरा बेटा है, वो नल्ला है, बेकार है, गधा है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है उसे, I mean irresponsible है, I know. Mummy point पे आओ ना, मगर वो मेरा बेटा है, तो नेपोटिज्म रॉक्स।
هجم الذئب الغادر وعوى.
तो रामचंद्रा को लगता है अगर इंसान की शादी हो जाए तो the power of logic वो सुधर जाता है।
ये झूठ है।
तो रामचंद्रा अमूल्य से इंप्रेस हो गया था फॉर सम रीजन, तो वो अमूल्या की एंगेजमेंट राज से करवा देता है।
ये प्यार।
कोई नहीं कोई नहीं, हम अफेयर कंटिन्यू करेंगे ना जब तक तू अमीर नहीं बन जाता।
मगर गुंडा the villain को कंपनी चाहिए। ए, कंपनी दे या मौत ले। क्या? उह, अबे बात तो करने दे, मैं शायद मान ही जाता। तो अब ये मर जाएगा। मगर उसी टाइम वहां पे आ गए अमूल्य और बंटू अपने बारे में सच बताने के लिए। अहिला जिंदा लाश, इसे हॉस्पिटल ले चलो, प्लॉट मजबूत हो जाएगा।
الذئب الغادر وعوى
तो बंटू ने अपने असली बाप को बचा लिया, पर इस शहर में एक ही हॉस्पिटल है जहां है वो पुरानी नर्स। तुम उस रामचंद्र के बेटे हो ना? नहीं नहीं, मैं उस मादर वाल्मीकि का बेटा हूं। नहीं सुनो। तो बंटू को पता चल गया सारा सच कि इसका बाप अंकल बेन नहीं है, ब्रूस वेन है। इतने साल से वाल्मीकि ने इसका काटा है, तो इसने रख के दिया उसके एक चाटा।
मजा आया।
इतने साल से तुमने मेरा काटा, इतने में तो दिल्ली की लड़की भी शर्मा जाए, इतने तो पुष्पा में पेड़ नहीं कटे जितना तूने सारी दुनिया के सामने मेरा काटा। आज के बाद तू मेरा बाप नहीं है, नहीं है, नहीं है। पर मैं किसी को बताऊंगा भी नहीं, क्योंकि सबका दिल टूट जाएगा और मूवी इंटरेस्टिंग भी नहीं हो पाएगी ना। तो ओके बाय। तो बंटू अपनी फैमिली को सामने से ऑब्जर्व करता है, तो इसे पता चलता है मम्मी पापा में प्यार नहीं है, मामा जमीन हड़पना चाहता है, नाना क्लूलेस है, पड़ोसी का काम वाली बाइक के साथ चक्कर चल रहा है, कैरी मिनाटी का नया गाना बकवास है और बिग बॉस एक स्कैम है।
सिस्टम।
मैं तो हूं allu arjun, पर मैं महेश बाबू वाले काम करूंगा। हम्म। तो बंटू डॉक्टर की बीवी मारने के बाद उसके बेटे को मारने की धमकी देता है कि अगर घर पे ये नहीं बोला कि रामचंद्रा के सेवियर को सामने रखने पे रामचंद्रा का बीपी ठीक हो जाएगा, तो वो उसके बच्चे को चंदन की लकड़ी में लपेट के नाली में फेंक देगा।
मस्त प्लान है।
तो बंटू को एंट्री मिल गई भाई। और सिंस नाना को इसमें महेश बाबू दिखा, तो नाना ने इसे एक लाख पर मिनट सैलरी पे रख लिया यहां पे चिल करने के लिए।
इतना सारा पैसा।
नाना जी बिना ब्रश के बाथरूम साफ कर लूंगा, मुझे भी रख लो ना नौकरी पे प्लीज।
Okay.
वो मेरे साथ तीन लोग और हैं, उनको भी रख लो।
Okay.
योगी नई नौकरी मिल गई भाई, यूट्यूब छोड़ देते चल।
الذئب الغادر وعوى.
बंटू हमारे दुश्मनों ने जीना हराम कर रखा है हमारा। नाना जी आप भूल गए, I am Batman, I am Pushpa, झुकेगा नहीं साला। Bro thinks he is Kartik Aaryan.
क्या कर रहा है यार तू, मजाक है क्या?
मगर रामचंद्रा दुखी है, पर क्यों भाई, तेरी बीवी tabu है। महेश बाबू I mean Bantu, मेरी बीवी मुझे देती नहीं, मेरा बेटा कुछ समझता नहीं, हर दिन अकाउंट में से दस पंद्रह लाख कट जाते हैं। कैरी मिनाटी गाने निकालता है, इंटरनेट पे सब सिस्टम फाड़ रहे हैं, बताओ कैसे खुश रहूं मैं? हाँ बस इतनी सी बात, अभी इंपोस्टर रिवील करता हूं मैं।
मुझे ड्रग दो।
तो गाइस, अकाउंट में से पैसे मामा चोरी कर रहे हैं, ये रहा हिसाब किताब।
الذئب الغادر واوا.
तो गाइस, ये दोनों मियां बीवी खुश होने का नाटक करते हैं, पर इन्होंने सीमक्स नहीं किया राज के पैदा होने के बाद से। मगर सच तो ये है महेश बाबू कि हस्बैंड वाइफ को बस बात करनी थी, जो इन्होंने की और सब फिक्स हो गया। क्या बात है भाई। तो देखा दोस्तों, कम्युनिकेशन is the key. पापा वो गोवा जाना था अगले महीने। <laughs> अच्छा नहीं जाना नहीं जाना, सॉरी। हाँ, तो इसने सब फिक्स कर दिया। तो अमीर लोग के घर में अगर कुत्ता खुद से बाहर मूत के आए ना तो पार्टी होती है। तो वेल पार्टी।
मैनू दारू पीनी है पीनी है दारू पीनी है पीनी है दारू पीनी है पीनी है दारू दो।
पर ये अमूल्या के पैर चाटते हुए पकड़ा गया। इन लोगों ने तुझे प्यार दिया, पैसा दिया और तूने इनकी बहू को दिया, छोड़ दिया, मतलब निकल जा यहां से और अपनी औकात में रह बंटू। भाई मैं बोल रहा हूं सच में, इसकी यहीं मॉब लिंचिंग करवा दे। दो हजार एकड़ की प्रॉपर्टी है, लाश भी नहीं मिलेगी।
बात तो सही है।
तो गुंडा the villain को जब पता चला कि बैटमैन को बाथरूम से निकाल दिया गया, तो गुंडा the Batman ने राज की कजन को किडनैप कर लिया और फिरौती में कंपनी मांगी।
क्या बोलते कंपनी?
अबे एमीवे वाली नहीं, पर लोग भूल जाते हैं कि बैटमैन चाहे गौथम में रहे या फिर सीलमपुर में, डोलमा आंटी के मोमोज ओवररेटेड ही रहेंगे।
सही कह रहे हो सर आप।
I mean Batman हर जगह बैटमैन ही रहेगा। तो वेल, I am Pushpa, झुकेगा नहीं साला। तो नाना और रामचंद्रा इंप्रेस्ड है। मेरा बेटा है ना।
Once more.
अबे साले, तुझे पता है ना शहर में एक ही हॉस्पिटल है और उसकी दीवार कागज से बनी है और मैंने उस दीवार से नर्स की बातें सुन ली थी। ले एक और खा। मैं कहता था ना वो मेरा बेटा नहीं है, मेरा बेटा स्वैप हुआ है।
खुशी नहीं।
रोको सबको, बताता हूं ये बात। नहीं नहीं डैड, मैं अभी महेश बाबू हूं, मुझे दौलत नहीं चाहिए, ना तो मैं सबको सच बता के उनका दिल तोड़ना चाहता हूं। मुझे तो बस बैटमैन बन के रात में शहर बचाना है। मगर फिर भी इस परिवार ने इसे एक्सेप्ट करके इसे पांच सौ करोड़ के शेयर्स गिफ्ट कर दिए।
माँ की आंख।
कोई डी एन ए टेस्ट करवा लेता यार, मतलब क्या पता ये नर्स और वाल्मीकि का प्लान हो अमीर बनने का है।
कुछ भी हो सकता है यार।
तो वेल, इन लोगों ने प्लान किया कि बंटू कंपनी संभालेगा और राज वाल्मीकि के साथ रहकर हम्बल बनना सीखेगा और अमूल्या पैर चटवाएगी और कहानी खत्म। तो अल्लाह भाई वड़ा पाव, अल्लाह वाई मोमो।
राजीव रुक, ala vaikunthapurramuloo.
हम्म से हमने क्या सीखा कि बाहर का खाना मत खाओ, अगर बच्चा मर गया तो स्वैप हो जाएगा, समझे? तो मम्मी गोभी के पराठे बना दे यार, और एनी एक गाना बजा दे यार।
तुम लोगों को याद है जब साउथ गाने हिंदी में डब होते थे? वो गाने तब उतने ही अनरियल थे जितनी बिग बॉस की ट्रॉफी थी। तो आज मैं वैसे ही प्रस्तुत करता हूं ये गाना। ए देख हर जगह पे है मेरा ही चारों ओर जलवा, पैर चाटू फूट फैटिश बन जाऊं मैं तेरा ही बलमा। लिपसिंग नहीं मैच हुई फिर भी यहाँ पे मेरा जलवा। प्रॉफिट हो गया तेरा मेरे हर लॉस में, गवार ऑडियंस बताया ये बिग बॉस ने। हिट बनाई मूवी मेरी सारी मार पीट ने, ओवर एक्टिंग Shehzada में करी कार्तिक ने। मैं दिल में दूंगा प्यार मेरा खोल दिल उसमें मेरा डलवा। लिटरली ऐसे ही लिरिक्स होते। साउथ वाले पापा हैं bollywood वाले हैं हलवा। कार्तिक ने। मैं दिल में दूंगा प्यार मेरा खोल दिल उसमें मेरा डलवा। लिटरली ऐसे ही लिरिक्स होते। साउथ वाले पापा हैं bollywood वाले हैं हलवा।